Hello students, maths class fifth. आज का हमारा टॉपिक है chapter number ten, percentage. Percentage क्या होता है? Percentage made from the percent, percent word से बना हुआ है जिसका मतलब होता है पर हंड्रेड। और डिनोट कैसे करते हैं हम, कौन सा सिंबल यूज करते हैं परसेंटेज को रिप्रेजेंट करने के लिए? ये वाला सिंबल हम यूज करते हैं। जैसे थर्टी फाइव परसेंट है, उसका मीन्स क्या होगा? थर्टी फाइव पर हंड्रेड, यानी कि थर्टी फाइव आउट ऑफ हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड में से कितने? थर्टी फाइव। तो ये मतलब होता है यहाँ पे नीचे एक टेबल के थ्रू इसको शो किया गया है डिटेल में, तो हम उसको देखते हैं परसेंट। तो ये कॉलम किसके लिए बना है? परसेंट के लिए बना है। तो यहाँ पे परसेंट में आपको कुछ नंबर्स दिए गए हैं, ten percent, fifty percent, nine percent. Ten के पीछे ये वाला सिंबल यूज किया गया, तो हम इसको कैसे, आ, इसको कैसे बोलेंगे कि इसको कहेंगे हम टेन परसेंट। ये है फ्रैक्शनल नंबर। फ्रैक्शनल नंबर यानी कि टेन परसेंट, जो परसेंट में हमें ये नंबर गिवन है टेन परसेंट, तो इसको हम कैसे फ्रैक्शनल नंबर में कैसे इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे हम इसको लिखते हैं नंबर्स में, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे टेन और जो परसेंट के नेम का क्या लिखेंगे यहाँ पे हंड्रेड। हाँ जी, और फ्रैक्शन क्या होगी? टेन हंड्रेड की फ्रैक्शन होगी, यानी कि टेन परसेंट के लिए फ्रैक्शन क्या बनेगी? पी बाई क्यू की फॉर्म में इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? Ten divide by hundred. Fraction बनेगी टेन डिवाइड बाई हंड्रेड, यानी कि जो परसेंटेज का सिंबल साथ में लगा है वो तो यहाँ से हट जाएगा, वो यहाँ, यहाँ से हम इसको हटा देंगे, इसके ना, इसकी जगह पे क्या हो जाएगा, डिवाइड बाय में हंड्रेड हम कर देंगे, तो वो क्या बन गई, फ्रैक्शन बन गई। तो इसको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे? डेसिमल में डिवाइड बाय में हंड्रेड है तो डेसिमल नीचे हंड्रेड में कितनी जीरो होती है, टू जीरो होती है, हंड्रेड में कितनी जीरो, टू जीरो, तो ऊपर से टू डिजिट छोड़ते हैं और यहाँ पे पॉइंट लगा देते हैं। उस वाली साइड, डेसिमल वाली साइड हमने टू डिजिट छोड़े और यहाँ पे पॉइंट लगा दिया, तो जीरो पॉइंट वन जीरो ये क्या बन गई, डेसिमल फॉर्म बन गई किसके लिए, टेन परसेंट के लिए। तो ये हमने सभी स्टेजेस किए हैं। यहाँ पे टेन परसेंट के लिए हमने फ्रैक्शनल नंबर भी लिखी है, फ्रैक्शन भी लिखी है एंड डेसिमल भी। सेम ऐसे ही फिफ्टी परसेंट के लिए किया गया है। फ्रैक्शनल नंबर लिखने हो तो कैसे लिखेंगे, फिफ्टी और जो परसेंट के प्लेस पे क्या आ जाएगा यहाँ पे हंड्रेड। और फ्रैक्शन कैसे लिखेंगे, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको हटाएँगे, परसेंट वाला जो सिंबल दिया गया है उसको हम यहाँ से हटाएँगे और फिफ्टी डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। तो फिफ्टी परसेंट को हम कैसे भी राइट कर सकते हैं, fifty divide by hundred. Fifty percent को हमने फ्रैक्शन में कैसे लिखा, फिफ्टी डिवाइड बाई हंड्रेड। और डेसिमल में लिखना हो तो वही सेम हम मेथड अप्लाई करेंगे। डिवाइड बाई कितना है, हंड्रेड है, जब डिवाइड बाई में हंड्रेड होता है, हंड्रेड में टू जीरो होती है, तो ऊपर से टू जीरो छोड़ के हमने डेसिमल यहाँ पे लगा देना है और नीचे से क्या हो जाएगा, हंड्रेड रिमूव हो जाएगा। नाइन परसेंट के लिए भी सेम आपने यही प्रोसीजर से fractional number, fraction and decimal, ये तीनों चीज आपने फाइंड आउट करनी है। तो हम एक्सरसाइज सोल्व करेंगे, इन्हीं से बेस्ड क्वेश्चन है एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन।
First question, write the following in percent. नीचे जो हमें नंबर्स दिए गए हैं उनको हमने किसमें लिखना है? परसेंट में लिखना है। सिक्सटी हंड्रेड क्या दिया गया हमें यहाँ पे? सिक्सटी हंड्रेड दिया गया है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, किसमें लिखना है हमने यहाँ पे इसे? परसेंट में। तो सिक्सटी हंड्रेड को हम लिख सकते हैं सिक्सटी डिवाइड बाई हंड्रेड। अगर फ्रैक्शन, फ्रैक्शन में बोला जाए, किसमें बोला जाए? फ्रैक्शन में। फ्रैक्शन में बोला जाए तो इसको हम कैसे लिखेंगे? Sixty divide by hundred. But हमने फ्रैक्शन में नहीं लिखना, हमने किसमें लिखना है? परसेंट में। तो परसेंट में कैसे लिखेंगे हम इसको? सिक्सटी डिवाइड बाई हंड्रेड होता है तो उसको क्या करते हैं हम यहाँ पे परसेंट लगा देते हैं। डिवाइड बाई हंड्रेड हम यहाँ से रिमूव कर देंगे और इसके नाम का क्या लग गया यहाँ पे? परसेंट का साइन जो हमने वहाँ पे अप्लाई कर दिया। तो परसेंट में सिक्सटी, सिक्सटी हंड्रेड को परसेंट में हम क्या लिखेंगे? Sixty percent. ऐसे ही बी पार्ट अगर आपको फ्रैक्शन में बोला जाता है इसको लिखने के लिए, वैसे बोला नहीं है यहाँ पे, बट एक बार यहाँ पे लिख देते हैं। फ्रैक्शन में बोला जाए लिखने के लिए फोर्टी हंड्रेड है यहाँ पे, फोर्टी डिवाइड बाई क्या हो जाएगा? हंड्रेड हो जाएगा। और परसेंट में हम लिखेंगे इसे, परसेंट कितना बनेगा? फोर्टी परसेंट, क्योंकि फोर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड का मीन्स क्या होता है? फोर्टी परसेंट। और फोर्टी परसेंट को हमने फ्रैक्शन में लिखना होता है तो हम कैसे लिखते हैं? फोर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड। तो इन दोनों को आप ध्यान में रखोगे कि फ्रैक्शन दी गई है फोर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, उसको परसेंट में लिखना है तो आप क्या लिखोगे? फोर्टी परसेंट, यानी कि फोर्टी के पीछे आप परसेंट वाला सिंबल यूज करोगे। और इस परसेंट को आपने अगर फ्रैक्शन में लिखना है तो इस टाइप से लिखोगे फोर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, और पीछे आप कोई भी सिंबल यूज नहीं करोगे। सिंबल परसेंट वाला सिंबल का आपने कब यूज करना है? जब आपने क्या लिखना है? परसेंट लिखना है। <coughs> इसी टाइप से सी पार्ट है, सी पार्ट में भी क्या आएगा? परसेंट में लिखना है तो परसेंट कितने बन जाएँगे? फिफ्टी फाइव हंड्रेड है तो फिफ्टी फाइव परसेंट बन गए यहाँ पे, परसेंट में लिखना था। Now second question, write the following with denominator hundred. नीचे हमें दी गई है स्टेटमेंट्स, उसको हमने क्या लिखना है? विद डिनोमिनेटर हंड्रेड। डिनोमिनेटर हमें फ्रैक्शन के बारे में पता है, ऊपर वाले को हम क्या कहते हैं? न्यूमिनेटर। जैसे ये वाला है हमारा न्यूमिनेटर और ये वाला क्या है? डिनोमिनेटर। नीचे वाला क्या होता है? नीचे जो होता है वो होता है डिनोमिनेटर और ऊपर होता है, न्यूमिनेटर। तो हमने जो नीचे क्वेश्चंस दिए गए हैं, कुछ सम्स दिए गए हैं, इनको हमने एज ए डिनोमिनेटर हंड्रेड लिखना है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? सिक्सटीन परसेंट कितना दिया हमें ए पार्ट में? सिक्सटीन परसेंट। तो हम इसको कैसे लिखना है? डिनोमिनेटर एज ए हंड्रेड लिखना है। तो सिक्सटीन की हमने फ्रैक्शन बनानी है, क्या करनी है? फ्रैक्शन बनानी है। तो फ्रैक्शन कैसे बनाते होते हैं हम? <coughs> सॉरी, सिक्सटीन बाई हंड्रेड कितना आएगा? सिक्सटीन परसेंट को कैसे लिखेंगे? सिक्सटीन बाई हंड्रेड। जैसा अभी हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में किया, पहले हमने फ्रैक्शन बनाई, फिर हमने उसको क्या किया? परसेंट में चेंज किया।
बट हमें यहाँ पे क्या गिवन है? परसेंटेज गिवन है। परसेंटेज को हमने डिनोमिनेटर हंड्रेड लिखना है। तो अगर फ्रैक्शन में बोला जाता तो भी हम इसको क्या लिखते हैं? डिनोमिनेटर हंड्रेड डिवाइड में परसेंट के प्लेस पे क्या आ जाता है? डिवाइड बाय में हंड्रेड परसेंट वाला सिंबल यहाँ पे हम नहीं लगाएँगे क्योंकि हमने यहाँ पे इसको क्या लिखा है? फ्रैक्शन में लिखा है, परसेंट में ये नहीं है। परसेंट वाला सिंबल कब यूज़ करते हैं? जब हम किसमें लिखते हैं? परसेंट में लिखते हैं। अब हमने क्या लिखी है? फ्रैक्शन। फ्रैक्शन लिखते हैं तो डिवाइड बाय क्या हो जाता है? हंड्रेड। अब हम इसे कैंसिल नहीं करेंगे। <coughs> सॉरी, सिक्सटीन बाई हंड्रेड, ये वैसे ये टू से कैंसिल हो रहे हैं दोनों, सिंपलेस्ट फॉर्म इसकी नहीं बनाएँगे। क्यों नहीं बनाएँगे? क्योंकि हमें क्या चाहिए? डिनोमिनेटर हंड्रेड चाहिए। रीजन क्या है इसके पीछे? इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म, अदरवाइज हम क्या करते हैं, सिंपलेस्ट फॉर्म बनती होती है तो फ्रैक्शन की हम सिंपलेस्ट फॉर्म बनाते हैं, उन्हें कट करके हम शॉर्ट फॉर्म में लेके आते हैं, उनकी छोटी फॉर्म निकालते हैं, लोवेस्ट फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर देते हैं फ्रैक्शन को। बट यहाँ पे हम इसको कैंसिल नहीं करेंगे, यही हमारा आंसर होगा। सिक्सटीन बाई हंड्रेड ही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा है कि हमें डिनोमिनेटर हंड्रेड चाहिए, लेकिन अगर हम इसे कैंसिल करेंगे, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लेके आएँगे तो डिनोमिनेटर हंड्रेड नहीं बचेगा, इसलिए हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं लिखेंगे, यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट में सेवेंटी फोर को हम लिखेंगे, सेवेंटी फोर परसेंट को लिखेंगे सेवेंटी फोर बाई हंड्रेड, ये आंसर होगा। इसको भी हमने सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करना। Same C part, C part में भी हम कैसे लिखेंगे, three hundred divide by hundred, ये answer three hundred divide by hundred हमने कैंसिल नहीं करना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं लाना इसको, जीरो से जीरो कट नहीं करोगे, यही आपका आंसर होना चाहिए, यही आंसर होगा थ्री हंड्रेड बाई हंड्रेड, क्योंकि हमें डिनोमिनेटर कितना चाहिए हंड्रेड, और यहीं पे हमारा क्या है डिनोमिनेटर हंड्रेड है, तो यही हमारा आंसर होगा। सेम ऐसे ही nine hundred eighteen divide by hundred, ये आएगा denominator as a hundred. Now question number three, <clears throat> express the following as fractional number and percent. Express करना है इन नंबर्स को हमने, जो नंबर्स नीचे गिवन है एज ए फ्रैक्शनल नंबर। एक तो हमने लिखना है फ्रैक्शनल नंबर और एक हमने लिखनी है परसेंट, एक हमने परसेंट लिखनी है और एक लिखना है फ्रैक्शनल नंबर। टू टाइप से हमने लिखना है। यहाँ पे हमें नंबर दिया गया डेसिमल में, किसमें दिया गया नंबर डेसिमल में जीरो पॉइंट फाइव फोर। तो पहले तो हम इसको फ्रैक्शन में लिख लेते हैं। फ्रैक्शन में इसको जब लिखेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव फोर है तो फिफ्टी फोर डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पे कितने डिजिट के बाद डेसिमल लगा है, हमने इस चीज को ऑब्जर्व करना है कि कितने डिजिट के बाद डेसिमल लगा हुआ है। टू डिजिट को छोड़ के फिर डेसिमल लगा हुआ है। टू डिजिट का मतलब होता है हंड्रेड, यानी कि टू जीरो हंड्रेड। तो फिफ्टी फोर डिवाइड बाई कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, और डेसिमल को हम रिमूव कर दोगे। हम ये चीज किसमें भी पढ़ेंगे, डेसिमल वाले चैप्टर में भी ये चीज हम पढ़ेंगे कि डेसिमल को कैसे हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं और फ्रैक्शन को कैसे हम डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। <clears throat> तो ये तो हमने किया इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट, बट हमने लिखना है फ्रैक्शनल नंबर। क्या लिखना है? फ्रैक्शनल नंबर। तो फ्रैक्शनल नंबर हम इसको कैसे लिखेंगे? यहाँ पे हम लिखते हैं फ्रैक्शनल नंबर। फ्रैक्शनल नंबर होगा फिफ्टी फोर हंड्रेड। क्या होगा? Fifty four hundred. Fifty four hundred होगा। जैसे आपने टेबल में किया था, अभी फ्रैक्शनल नंबर फाइंड आउट किए थे, तो हम कैसे फ्रैक्शनल नंबर लिखते हैं? फिफ्टी फोर हंड्रेड। पीछे क्या लगा देते हैं? डिवाइड बाय में जो हंड्रेड होता है उसके प्लेस पे हम क्या लिखते हैं? हंड्रेड्स। हाँ जी, ये फ्रैक्शनल नंबर हो गया। और अब हम, हमने किसमें कन्वर्ट करना है? परसेंट में कन्वर्ट करना है। तो परसेंट में कैसे कन्वर्ट करेंगे? फिफ्टी फोर बाई हंड्रेड को हम कैसे लिखते हैं? फिफ्टी फोर परसेंट। अभी हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में किया है, परसेंट को हम क्या लिखते थे? फ्रैक्शन में लिखते थे, तो कैसे लिखते थे? फिफ्टी फोर बाई हंड्रेड। ऐसे ही हम फ्रैक्शन को परसेंट में कन्वर्ट करते हैं तो कैसे करते हैं? Fifty four by hundred means fifty four percent. ऐसे ही बी पार्ट आप सोल्व करोगे, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स है तो ये भी टू डिजिट के बाद डेसिमल है, यानी कि थर्टी सिक्स बाई हंड्रेड आएगा और उसको आप लिखोगे फ्रैक्शनल नंबर में थर्टी सिक्स हंड्रेड और परसेंट आपकी आएंगी थर्टी सिक्स परसेंट। अब सी पार्ट हम सोल्व करेंगे zero point, zero point eight zero. Fraction में हम इसे कैसे लिखेंगे? फ्रैक्शन में हम लिखेंगे इसे eighty divide by hundred. Eighty divide by hundred लिखेंगे क्योंकि कितने डिजिट के बाद डेसिमल लगा हुआ है? टू डिजिट के बाद। तो एटी डिवाइड बाई हम क्या करेंगे? हंड्रेड लिखेंगे। डिवाइड जब टू डिजिट के बाद होता है तब डिवाइड बाय में कितना होता है? हंड्रेड होता है, क्योंकि जिस वन के साथ जितनी जीरो है ऊपर उतने ही डिजिट छोड़ के हम क्या लगाते हैं? डेसिमल लगाते होते हैं। तो हंड्रेड में टू जीरो है तो ऊपर टू जीरो के बाद डेसिमल लगा था। लेकिन जब हम इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ से डेसिमल को हम रिमूव करेंगे और डिवाइड बाय में जितने डिजिट है, टू डिजिट थे डेसिमल के बाद, तो वन के साथ टू जीरो यानी कि कितना आया? हंड्रेड। तो एटी डिवाइड बाई हंड्रेड ये फ्रैक्शन आ गई जीरो पॉइंट वन एट जीरो के लिए। हाँ जी, फ्रैक्शनल नंबर हम लिखना है। फ्रैक्शनल नंबर कैसे लिखेंगे हम? Eighty hundred, eighty hundred, eighty hundred fraction number हुआ। एंड, uh, परसेंट कैसे लिखेंगे? परसेंट क्या बनेगा? फ्रैक्शन नंबर हमें गिवन है, फ्रैक्शनल नंबर हमें गिवन है, फ्रैक्शन हमें गिवन है, तो परसेंट इजिली हम बता सकते हैं। एटी डिवाइड बाई हंड्रेड है तो परसेंट कितनी हुई? एटी परसेंट। ये आपका आंसर होगा। इसी टाइप से आपने आगे जो पार्ट गिवन है वो आप सॉल्व करोगे। Thank you.